वेलकम बैक, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Indian army studio पर। तो आई होप दोस्तों आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो आज का दिन है संडे और संडे के दोस्तों हम लोग लेकर आ चुके हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, हाँ दोस्तों 50 क्वेश्चन। तो देखो ये जो 50 क्वेश्चन है आपको मालूम होगा दोस्तों हम लोग रोज संडे को 50 क्वेश्चन कराते हैं। तो आज हम लोग लेकर आ चुके हैं संडे को 50 क्वेश्चन और आज है स्पेशल क्लास। तो देखो आज जो स्पेशल क्लास है दोस्तों इसमें पूरा एकदम न्यू न्यू क्वेश्चन से अपलोड किया गया है, सब न्यू है और आपको कमेंट कर बताना है आप लोग 50 में से कितने का सही आंसर दे पाते हो। तो चलिए बढ़ते फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। द मोस्ट वार्मिंग प्लेनेट, सबसे अधिक तापमात्रा वाला ग्रह है। तो आपको बताना पड़ेगा सौरमंडल का जो सबसे अधिक तापमात्रा वाला ग्रह वो कौन सा है। तो देखो सौरमंडल का सबसे जो गर्म ग्रह है यह जो है कौन सा, हाँ दोस्तों शुक्र ग्रह। सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा, शुक्र। हालांकि आपको पता होगा जो बुध ग्रह है ये सूरज के सबसे करीब है। जो बुध है दोस्तों ये सूरज के सबसे करीब है, इसलिए उसको गर्म होना चाहिए। लेकिन दोस्तों सूरज के उतने करीब होने के कारण जो दोस्तों बुध ग्रह है दोस्तों, बुध ग्रह का जो वायुमंडल है वो नष्ट हो चुका है। इसलिए दोस्तों जो सौरमंडल का सबसे अधिक जो गर्म ग्रह है वो हो जाता है कौन सा, शुक्र। और आपको तो पता होगा जो नील प्लेनेट है दोस्तों ये कहा जाता है पृथ्वी को, लाल है दोस्तों कौन सा, वो जाता है मंगल। तो देखो और, और एक बात बता देता हूँ, जो दोस्तों सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है वो हो जाता है बृहस्पति। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। With whom is the term bull's eye related, जो बुल्स आई शब्द है इसका संबंध निम्नलिखित में से किससे है। तो आपको बताना पड़ेगा इसका जो संबंध है ये किससे है, टेनिस, शूटिंग, गोल्फ या क्रिकेट। तो मैं आपको बता दूं इसका जो संबंध है ये हो जाता है किससे, हाँ दोस्तों शूटिंग से, आपको मालूम होना चाहिए। और अगर आपको पूछा जाए टेनिस से संबंधित कोई कप का नेम, कप या ट्रॉफी, तो देखो वो जाता है विंबलडन। और गोल्फ से कौन सा होगा, तो देखो जो गोल्फ है दोस्तों गोल्फ से संबंधित हो जाता है राइडर कप। और क्रिकेट से, तो क्रिकेट से तो मैंने आपको बहुत बार बताया रणजी ट्रॉफी, दुलीप ट्रॉफी बहुत ही है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री को क्या पूछा है, तो देखिए इस पे पूछा है is the highest peak in India, Bharat का सबसे ऊंची चोटी है। तो देखो भारत का जो सबसे ऊंचा चोटी है कौन सा होगा आपको बताना पड़ेगा। तो देखो भारत का जो सबसे ऊंचा चोटी है वो जाता है कांचनजंगा। आ, अगर आपको पूछा जाए इसका हाइट कितना है तो मैं आपको बता देता हूँ आठ हज़ार पाँच सौ बासठ मीटर का हो जाता है, आपको मालूम होगा। और ये हो जाता है अट्ठाईस हज़ार एक सौ उनसत्तर फीट का हो जाता है, ये आपको मालूम होगा। जो सिक्किम है, सिक्किम राज्य में स्थित है हमारे कांचनजंगा के टू। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को।
When is air force day celebrated? वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो देखो जो वायुसेना दिवस है, वायुसेना दिवस मनाया जाता है आठ अक्टूबर को। आपको तो मालूम होगा 26 जनवरी को मनाया जाता है प्रजातंत्र, जो प्रजातंत्र दिवस है दोस्तों, रिपब्लिक डे। 15 जनवरी को है आर्मी डे। और जो 15 अगस्त है, 15 अगस्त आपको मालूम होगा उसमें हो जाए दोस्तों हमारा स्वाधीनता दिवस, इंडिपेंडेंस डे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। In which state is the Konark temple? Konark मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपको बताना पड़ेगा जो कोणार्क मंदिर है किस राज्य में स्थित है, बिहार, कर्नाटका, तमिलनाडु या उड़ीसा पे। तो आपको मालूम होना चाहिए जो कोणार्क टेम्पल है ये स्थित हो जाता है उड़ीसा पर, यानी कि in Orissa state is the Konark temple located. What is the currency of Bangladesh? Bangladesh की मुद्रा क्या है? तो देखो जो बांग्लादेश की मुद्रा आपको पता होना चाहिए क्या है, टाका, रुपी, येन या डॉलर्स। तो देखो जो बांग्लादेश की मुद्रा है यह हो जाता है टाका। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। Was the creator of the Indian constitution? जो भारतीय संविधान का निर्माता थे, तो आपको बताना पड़ेगा जो भारतीय संविधान के निर्माता कौन थे। तो देखो जिनको दोस्तों नहीं पता मैं आपको बता देता हूँ, वो जाता है बी आर अंबेडकर, यानी कि B R Ambedkar was the creator of the Indian constitution. तो देखो इस पे पूछा है which is our national sport, हमारा राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो देखो आपको बताना पड़ेगा हमारा राष्ट्रीय खेल क्या है, क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, गोल्फ। तो देखो हमारा राष्ट्रीय खेल हो जाता है हॉकी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। Who is the supreme commander of the Indian army? भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो आपको बताना पड़ेगा जो भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर ये कौन होता है। Defence minister, prime minister, defence secretary या नॉन ऑफ द दीज. तो देखो मैं आपको बता देता हूँ जिन्होंने इसका answer option D none of these दिया बिल्कुल सही है, इनमें से कोई नहीं। तो देखो जो भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर होता है वो हो जाता है प्रेसिडेंट। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। Which of the following is a union territory? निम्नलिखित में से केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? उड़ीसा, गोवा, जम्मू, वेस्ट बंगाल। तो देखो निम्नलिखित में से जो केंद्र शासित प्रदेश है ये हो जाता है हमारा जम्मू एंड कश्मीर, यानी कि जम्मू। तो देखो क्वेश्चन नंबर इलेवन पे पूछा है in which state Farakka bridge located situated, जो फारक्का बांध है किस राज्य पे स्थित है? तो आपको देखो अगर आपको पूछा जाए फारक्का ब्रिज कहाँ पर स्थित है या दार्जिलिंग कहाँ पर स्थित है, इस दोनों का आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे पूछा है When was ISRO establish? ISRO का स्थापना कब हुआ है? तो देखो जो इसरो का स्थापना है दोस्तों ये हुआ था 1969 पर, यानी कि इसका आंसर ऑप्शन सी। और आपको तो पता होगा जो 1975 पे आर्यभट्ट दोस्तों फर्स्ट सैटेलाइट ऑफ इंडिया हो जाता है। तो देखो क्वेश्चन नंबर 13 पे पूछा है इनकलाब जिंदाबाद slogan was given by, इनकलाब जिंदाबाद नारा किसके द्वारा लगाया गया था या दिया गया था? तो देखो इनकलाब जिंदाबाद यह नारा दिया गया था भगत सिंह के द्वारा। तो देखो क्वेश्चन नंबर 14 पे पूछा है Sukhna lake situated on which state, Sukhna झील किस राज्य पे स्थित है? तो देखो जो सुखना झील है ये जिस राज्य पे स्थित है वो जाता है चंडीगढ़, उत्तराखंड पे भीमताल, मणिपुर पे लोकटेक, राजस्थान पर संवार पुष्कर। तो देखो क्वेश्चन नंबर 15 पे पूछा है which of the following states has the lowest literacy rate among women in India, निम्नलिखित में से किस राज्य में महिलाओं की साक्षरता दर जो है दोस्तों सबसे कम है? तो देखो वो राज्य हो जाता है क्या? हाँ दोस्तों ऑप्शन सी बिहार। तो देखो क्वेश्चन नंबर 16 पे पूछा है who was the second prime minister of India, Bharat के दूसरे प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखो भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे वो जाते पंडित जवाहरलाल नेहरू और दूसरे हो जाते हैं लाल बहादुर शास्त्री। तो देखो क्वेश्चन नंबर 17 पे पूछा है which was the first satellite launch by India, तो आपको बताना पड़ेगा ये जो फर्स्ट सैटेलाइट है कौन सा है। मैंने जैसे कि आपको थोड़ी देर पहले बताया था वो कौन सा होगा। तो देखो वो जाता है आर्यभट्ट, कब? 1975 पे। तो देखो क्वेश्चन नंबर 18 पे क्या पूछा है, इस पे पूछा है what is the second largest state in area, क्षेत्रफल में दूसरा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? जो क्षेत्रफल की दृष्टि में जो सबसे बड़ा दूसरा राज्य है ये हो जाता है एमपी मध्य प्रदेश। आपको तो मालूम होगा फास्ट हो जाता है राजस्थान, जहाँ की दोस्तों हमारा थर्ड डिजर्ट है, और महाराष्ट्र हो जाता है थर्ड। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को। In which state is Ajanta cave located, Ajanta गुफा किस राज्य में स्थित है? तो देखो जो अजंता गुफा है ये जिस राज्य में स्थित है वो राज्य हो जाता है महाराष्ट्र। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20 को। In which state Sriharikota Satish Dhawan space centre space station situated, Sriharikota Satish Dhawan अंतरिक्ष स्टेशन किस राज्य में स्थित है? तो आपको बताना पड़ेगा किस राज्य में स्थित है, गुजरात, एपी, तमिलनाडु या बिहार। तो मैं आपको बता दूं ये जो स्थित है ये स्थित हो जाते हैं आंध्र प्रदेश पर।
Next question, question number twenty one. तो देखो इस पे पूछा है who was the first Muslim president of India, Bharat का पहला मुस्लिम राष्ट्रपति कौन था? तो देखो जो भारत का पहला मुस्लिम राष्ट्रपति था वो हो जाते हमारे डॉक्टर जाकिर हुसैन, ये हो जाते थर्ड प्रेसिडेंट। और जो देखो हमारे जो एपीजे अब्दुल कलाम है दोस्तों, हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी हो जाते हैं इलेवन नंबर यानी कि ग्यारह नंबर प्रेसिडेंट। और जो फखरुद्दीन अली अहमद है दोस्तों, ये हमारे हो जाते हैं पाँच नंबर प्रेसिडेंट। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे पूछा है which of the following pair of force and command is wrong, निम्नलिखित में से कौन सा बल और कमांड गलत है? आपको बताना पड़ेगा निम्नलिखित में से कौन सा जो कमांड और बल गलत है। तो देखो जिन्होंने कहा दोस्तों ऑप्शन डी गलत है, आर्मी फोर कमांड ये बिल्कुल सही है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को। The deepest ocean of the world, दुनिया का सबसे गहरा महासागर। तो देखो दुनिया का सबसे जो गहरा जो गहरा महासागर है वो जाते हैं कौन सा? प्रशांत महासागर। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे पूछा है the capital of Indonesia is, Indonesia की राजधानी क्या है? तो मैं आपको बता दूं जो इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया इसकी राजधानी हो जाती है जाकार्ता। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे पूछा है where is Liberty of statue located, Liberty of statue कहाँ पर स्थित है? तो देखो जो लिबर्टी ऑफ स्टैचू है ये स्थित हो जाता है न्यू यॉर्क पर। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को। तो देखो इस पे क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे पूछा है in which year did the Simon Commission arrive in India, Simon Commission Bharat में जब आगमन किस वर्ष को हुआ था? तो आपको बताना पड़ेगा किस वर्ष को हुआ था। मैं आपको बता दूं ये हुआ था 1928 को। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे पूछा है in which year the Communist Party of India came into existence, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का जो अस्तित्व भारत में किस वर्ष में आया? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने 1921 दिया बिल्कुल सही है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 28 को। तो देखो इसमें पूछा है who was the political mentor of Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो मैं आपको बता दूं महात्मा गांधी के जो राजनीतिक गुरु थे वो थे गोपाल कृष्ण गोखले। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे पूछा है who is the creator of सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा ये रचनाकार कौन थे? तो मैं आपको बता दूं इसका रचनाकार जो थे वो कौन थे, वो थे का हाँ दोस्तों जिन्होंने इसका आंसर इकबाल दिया बिल्कुल सही है। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी पे पूछा है when is world population day celebrated, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो देखो ये जो विश्व जनसंख्या दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को।
तो देखो इस पे पूछा है which country has the highest population density, सर्वाधिक जनसंख्या वाला घनत्व जो देश है वो कौन सा है? तो मैं आपको बता दूं वो जो है वो जाता है ऑप्शन डी सिंगापुर। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे पूछा है which of this South Asian country has the highest population density. इन दोस्तों आपको बताना पड़ेगा इनमें से इस दक्षिण एशिया देश का सर्वाधिक जो अधिक जनसंख्या वाला घनत्व ये कौन सा है? आप लोग जल्दी से लाइव चेक कमेंट कर बताइए। तो देखो वो जाता है हमारा इंडिया। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे पूछा है which of the following country was formerly known as Nippon. आपको बताना पड़ेगा निम्नलिखित में से किस देश को पहले निप्पॉन नाम से जाना जाता था। तो आप लोग बताइए ये दोस्तों किसे कहा जाता था? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो कहा जाता था ये किसे, हाँ दोस्तों ये कहा जाता श्रीलंका को। Next question, question number thirty three. तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे पूछा है which of the following country was formerly known as Nippon. निम्नलिखित में से किस देश को निप्पॉन नाम से जाना जाता था? चाइना, वियतनाम, श्रीलंका या जापान को? तो देखो ये कहा जाता था, मतलब इस नाम से जाना जाता था जापान को। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे पूछा है what is the ancient name of Norway's capital Oslo. Norway की राजधानी ओस्लो की प्राचीन नाम क्या था? तो देखो जिन्होंने दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन डी दिया बिल्कुल सही है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को। तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन को पढ़ो और इसका आंसर लाइव से बताइए। What is the ancient name of the Ankara the capital of Turkey. तुर्की की राजधानी जो एनगेरा है दोस्तों इसका प्राचीन नाम क्या था आपको बताना पड़ेगा लाइव चैट पे। तो देखो जिन्होंने क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर एंगोरा दिया बिल्कुल सही है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को। आपको बताना पड़ेगा what is the old name of Beijing the capital of country of China. चीन देश की राजधानी बीजिंग की पुरानी नाम है दोस्तों, जो पुराना नाम है ये क्या था? देखो जो बीजिंग का पुराना नाम है दोस्तों ये क्या था आपको बताना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर हो जाता है पिकिंग। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन को। What is the old name of Zaire. जो जायर का पुराना नाम है ये क्या था आपको बताना पड़ेगा जल्दी से लाइव चैट पे। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर कौन को दिया बिल्कुल सही है। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे पूछा है Jawahar tunnel India's largest tunnel is located in which state UT. Bharat का सबसे बड़ा सुरंग जवाहर जो सुरंग है दोस्तों किस राज्य व केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो मैं आपको बता दूं मैंने ये आपको पहले बताया है, ये हो जाता है जम्मू एंड कश्मीर पे। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे पूछा है Which country is known as sugar bowl of the world? दुनिया का जो sugar bowl of the world ये किसे जाना जाता है इस नाम से? तो मैं आपको बता दूं वो जाना जाता है क्यूबा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40। तो देखो इस पे पूछा है किस देश को यूरोप का रोगी कहा जाता है, आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो मैं आपको बता दूं ये कहा जाता है तुर्की को। किसे? तुर्की को। नेक्स्ट क्वेश्चन 41। तो देखो इस पे पूछा है the city of Amritsar is located on the bank of river. Amritsar शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो देखो जो अमृतसर है ये झीलम नदी के किनारे स्थित हो जाता है। तो देखो question number 42, how many times did Sultan Mahmud invade India? Sultan Mahmud ने कितने बार भारत पे आक्रमण किया था? वो किया था 17 टाइम्स। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43 को। Who was the given the title of Punjab Kesari? जो किताब पंजाब है दोस्तों, ये जो खिताब है किसे दिया गया था आपको बताना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं ये दोस्तों दिया गया था ऑप्शन बी लाला लाजपत राय को। तो देखो where is the Lakshadweep group located? जो दोस्तों लक्षद्वीप समूह एक कहाँ पर स्थित है? तो मैं आपको बता दूं यह स्थित हो जाता है अरब सागर पर। तो देखो इस पे पूछा है where is the Thar desert located? Thar मरुस्थल कहाँ स्थित है? मैंने इसका आंसर आपको बताया था गुजरात, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा। तो देखो जो ये थर्ड है ये स्थित हो जाता है कहाँ पर? हाँ दोस्तों राजस्थान पर। तो देखो क्वेश्चन नंबर 46 पे पूछा है the twin city of Hyderabad is called. Hyderabad का जो जुड़वा नगर है दोस्तों ये किसे कहा जाता है? तो मैं आपको बता दूं ये जो, जो जुड़वा नगर है दोस्तों ये कहा जाता है किसे? हाँ दोस्तों जिन्होंने इसका आंसर लाइव चैट पे ऑप्शन बी सिकंदराबाद है बिल्कुल सही है। तो देखो क्वेश्चन नंबर 47 पे पूछा है the only cold desert of India is. Bharat का एकमात्र शीत मरुस्थल है। तो देखो जो भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल है वो जाता है लद्दाख। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 48 को। Rajasthan is not the border of which of the following state? निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा राजस्थान से सटा हुआ नहीं है? तो आपको बताना पड़ेगा कौन सा है, गुजरात, महाराष्ट्र, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। तो मैं आपको बता दूं जिन्होंने इसका आंसर लाइव चैट पे ऑप्शन बी महाराष्ट्र दिया बिल्कुल सही है। तो देखो क्वेश्चन नंबर 49 पे पूछा है the border of which state does not lie with the border of Madhya Pradesh. किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश की सीमा के साथ नहीं लगती? आपको बताना पड़ेगा किस राज्य की, उड़ीसा की, गुजरात की, राजस्थान की या उत्तर प्रदेश की। तो देखो मतलब जो आंसर है वो हो जाता है क्या? हाँ दोस्तों ऑप्शन है उड़ीसा की। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 50 को।
Which of the following state was earlier known as NEFA? निम्नलिखित में से किस राज्य को नेफा नाम से जाना जाता था? आपको बताना पड़ेगा किसे जाना जाता था, नागालैंड को, मणिपुर को, अरुणाचल प्रदेश को या दोस्तों आसाम को। तो मैं आपको बता दूं, यानी कि जिन्होंने कहा दोस्तों Arunachal Pradesh of the following state was earlier known as NEFA, यानी कि दोस्तों जो अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश को निम्नलिखित में से नेफा नाम से जाना जाता था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इस क्वेश्चन को याद रखना है। तो दोस्तों जैसी का संडे है और हम लोगों ने आपको करा दिया 50 क्वेश्चन का क्लास। आपका जो 50 क्वेश्चन का क्लास है ये समाप्त हो चुका है। अब आपका जो काम है आपको कमेंट करके बताना है आप लोगों ने 50 में से लाइव चैट पे कितने का सही आंसर दे पाए। दोस्तों आप लोग कमेंट करके जरूर बताना आप लोगों ने 50 में से कितने का सही आंसर लाइव चैट पे दे पाए। और दोस्तों जाने से पहले प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक कर देना, एक एक लाइक करके सब जाना दोस्तों। अगर आप, आप देखो आप सभी लोग एक एक करके लाइक करते दोस्तों ये बहुत हो जाता है, आपको मालूम है। तो प्लीज़ दोस्तों आप सभी लोग एक एक लाइक कर दो, हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन है। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। आपको दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जो बाजू में बेल आइकन है इसे प्रेस करना मत भूलना, बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना प्लीज़ मत भूलना।